दोस्तों नमस्कार, learning by AP sir YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम आज जो Uppscstaffnurse का एग्ज़ाम हुआ उसका पार्ट नंबर टू के रूप में बाकी क्वेश्चनों का डिस्कशन करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर इक्यावन से शुरू करते हैं। तो इक्यावन नंबर क्वेश्चन कह रहा which of the following diseases may occur due to deficiency of thiamine. तो आपको पता है कि बी कॉम्प्लेक्स के अंतर्गत B one, B two, B three, B four, O B five, B six और उसके बाद पहले इसी में चर्चा कर लेते हैं। तो ये आपका बी वन का क्या नाम है, तो ये बी वन का थायमिन है और थायमिन की कमी से बेरी बेरी होता। बी टू का जो बी टू है इसका क्या नाम है, राइबो, राइबोफ्लेविन है। बी थ्री, तो इसको आप तीन नेशनल पार्क से याद रखिएगा तो आपका ये याद रहेगा, यानी यहाँ तीन लगा तो थ्री, बी थ्री का नियासिन है और पी से इससे कौन बीमारी होती, पेलाग्रा होता है। और बी फाइव, फाइव पेंटा को बोलते हैं पेंटाथोनिक, इसको बोलते हैं पेंटाथोनिक एसिड, बी फाइव है। और बी फाइव के बाद बी सिक्स है, बी सिक्स राइबो, हाँ, बी सिक्स, बी सिक्स के बाद अगला जो आता है वो आपका बी सेवन और बी सेवन के बाद B nine, B nine, B nine ये आपका फोलिक एसिड है, ये नियाटिन है, नियोटिन, बी सेवन को नियोटिन बोला जाता, बी नाइन को क्या फोलिक एसिड, और लास्ट में आता है B twelve, B twelve sign, cyanocobalamin इसी को कहा जाता है, और इसमें कोबाल्ट, कोबाल्ट पाया जाता है बी ट्वेल्व में। अब यहाँ क्वेश्चन पूछा है थायमीन की कमी से कौन सी बीमारी हो सकता, तो ये beriberi B one A हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि phrase hundred days cough is use for which disease, सौ दिनों की खांसी किस आ, कथन किस आ, बीमारी के लिए प्रयोग किया जाता है। अगर हंड्रेड दिन की आपको खांसी आती है तो इसका मतलब आपको कौन सा बीमारी होने के चांसेज हैं, तो ये आपका टीबी ट्यूबरक्यूलोसिस तपेदिक को दर्शाता है। अगला पूछ रहा कि लिस्ट वन को लिस्ट टू से मैच करवाना है। अब यहाँ आइए इस वाले आंसर को देखिए, ऑक्सीटोसिन, ऑक्सीटोसिन से कंट्रोल ऑफ ब्रीडिंग ये किया जाता है, डी का पहला और डी का पहला ये दो दो में है। इसके बाद अगला देखिएगा इनएविटेबल एबॉर्शन, उसके बाद आपका tetanic contraction of uterus, erythroblastosis fetalis, तो अर्थ्रोब्लास्टेसिस, अर्थ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस इसका मिलाओगे तो सी का चार हो जाएगा, नहीं आ, सी का इसका कौन हो जाएगा, सी का दो हो जाएगा, इसका पहला वाला सही जवाब हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, in which stage.
In which stage Oedipus conflict occur in children, निम्नलिखित में से किस चरण में बच्चों में एडिपस कॉन्फ्लिक्ट होता है? Oral stage, phallic stage, genital stage, anal stage. तो दोस्तों ये होता है फेलिक, फेलिक स्टेज में होता है। अगला पूछ रहा कि false perception without any stimulus is known as, इसको हेलुसिनेशन के नाम से जाना जाता है, यानी इसी को किस नाम से, बिना किसी बाह्य उत्तेजना की जो झूठी अनुभूति होती रियल में नहीं होती है, उसी को हेलुसिनेशन के नाम से जाना जाता। अगला क्वेश्चन है which one of the following parameter is not included in A P G A R score. तो इसमें कौन शामिल नहीं होता? तो इसमें ब्लड प्रेशर को शामिल नहीं किया जाता है ए पी जी ए आर जो स्कोर है। अगला फिर मैचिंग पूछ रहा है कि इनएडिक्वेट लाइट, एक्सेसिव साउंड, उसके बाद एक्सेसिव वाइब्रेशन और उसके बाद हाई प्रेशर अंडर वाटर। इसमें एक तरफ दिया हुआ है तो इसको आप बताना है, दूसरी तरफ इसमें बीमारियां दी हुई है कि किससे हाई प्रेशर अंडर वाटर तो कौन सी बीमारी होगी, inadequate light, excessive sound, excessive sound से कौन सी बीमारी होती है, एक्सेसिव साउंड। तो इसका आंसर दोस्तों अगर आपको सी वाला पता होता कि एक्सेसिव वाइब्रेशन, एक्सेसिव वाइब्रेशन से कौन सी बीमारी होती है, यानी ये रेनार्ड डिसीज होती, तो सी का दो मिला दीजिए और सी वाला और किसी में नहीं है, केवल एक में बी वाला, तो इसका सही जवाब हो जाएगा बी। अगला, बच्चों की वृद्धि व विकास के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? Growth and development proceeds in, proceeds in cephalocaudal, यानी जो वृद्धि व विकास सिफेलोकोडल दिशा में चलती है, वृद्धि व विकास प्रॉक्सिमोडिस्टल दिशा में चलती है। दोनों स्टेटमेंट ये पहला और दो दोनों सही है, इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है मजेदार, in which year medical termination of pregnancy act was passed in India. Bharat में गर्भ का चिकित्सीय समापन अधिनियम है वो 1971 में पास किया गया, इसका सी हो जाएगा। डिटेल में नहीं जा रहे हैं, केवल आपको आंसर आंसर बता रहे हैं। अगला, in which of the following drugs cause extra paramedical symptoms as side effect. निम्न में से किन दवाओं के द्वारा एक्स्ट्रा पैरामेडिकल लक्षण इनके दुष्प्रभाव के रूप में उत्पन्न होते हैं? Anti depressant drugs, anti psychotic drugs, anti anxiety drugs, mood stabiliser. इसका आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कौन सा इसका आप लगाए हैं और क्या। अगला, which one of the following is an anti, anti haemorrhagic vitamin, यानी जो रक्त स्राव रोधी विटामिन जब रक्त ब्लीडिंग होने लगती है उसको रोकने का काम करता है वो कौन सा है? विटामिन के। विटामिन के रक्त स्राव के यानी ब्लड क्लोटिंग का काम करता है, ब्लड क्लाटिंग का और बहते हुए एंटीएगुलेंस के रूप में ये ब्लड को रक्त का थक्का जमा देता है और रक्त बहने से रुक जाता है। तो ये अन्य जो पी सी एस आर ओ उसके लिए भी इम्पोर्टेंट है। अगला पूछ रहा R T P C R का अर्थ क्या है, तो इसको reverse transcriptase polymerase chain reaction कहा जाता है। ये आपका बी वाला सही हो जाएगा, reverse transcriptase polymerase chain reaction. अगला फिर जो इडियट होता है उसका आईक्यू बहुत कम होता है, वो इडियट आपका जीरो से चौबीस वाला होता है। ए का तीन और ए का तीन केवल एक ऑप्शन में है, काम खत्म। जो इडियट वाला होगा जीरो, जीरो से चौबीस के बीच होता है। जो इम्बेसाइल, इम्बेसाइल दो हो जाएगा, पच्चीस से उनचास वाला इम्बेसाइल कहलाता है। मोरान, मोरान जो मोरान होता है वो पच्चीस से उनचास वाला। जो नॉर्मल बच्चा होता है उसका नब्बे से एक सौ दस या एक सौ नौ के बीच होता है। Which part of the uterus is called as living ligature of the uterus, तो इसको perimetrium, endometrium, middle layer of myometrium, तो इसको क्या कहा जाता है दोस्तों, इसको मिडिल लेयर ऑफ मायोमेट्रियम कहा जाता है। गर्भाशय के किस भाग को लिविंग लाइगेचर के नाम से जाना जाता है, तो ये मायोमेट्रियम के बीच का स्तर जो है मिडिल लेयर ऑफ मायोमेट्रियम ये कहलाता है। A bleeding disorder characterised by deficiency of factor eight and nine is termed as, एक, एक रक्त स्राव विकार जो कारक नाइन व आठ व नौ की कमी के कारण होता है उसे किस नाम से जाना जाता है, तो उसे किस नाम से जाना जाता दोस्तों, तो इसे किस नाम से जाना जाता है, तो इस आ, इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका answer a bleeding disorder, a bleeding disorder characterised by deficiency factor nine हुआ, इसको किस नाम से, इसको कमेंट बॉक्स में आप लिखिएगा कि इसका आंसर क्या होगा। अगला वाला देखते हैं, which hormones control the sexual behaviour, तो जो पुरुषों महिलाओं में आ, सेक्स, सेक्सुअल बिहेवियर को नियंत्रित करते हैं तो उनमें कौन से हैं, तो जो आ, इसका एंड्रोजन और आपका एस्ट्रोजन, दो हार्मोन्स होते हैं पुरुष और महिलाओं में, तो ये सेक्सुअल बिहेवियर को दर्शाते हैं एंड्रोजन और एस्ट्रोजन, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। अगला, what is the immediate management of dog bite, जब कुत्ता काटता है तो सबसे पहले क्या करना चाहिए, जो घाव हुआ उसको साबुन से धोना चाहिए, साबुन और पानी से धोना चाहिए, डी आंसर हो जाएगा। As per the housing standard which statement is not true, निम्नलिखित में से कौन आपका सही नहीं है। आवास के छत की न्यूनतम ऊंचाई दस फीट होनी चाहिए, बिल्कुल बात सही है, कम से कम दस फीट होनी चाहिए। प्रत्येक कमरे में कम से कम दो विंडोज होनी चाहिए, सही है। विंडोज की ऊंचाई कमरे की दीवारों पर तीन फीट होना चाहिए। प्रत्येक कमरे में छः फीट की दो दरवाजे होनी चाहिए, यही इसका गलत आंसर हो जाएगा, इसका आंसर डी हो जाएगा। The amount of blood pumped by each ventricle during ventri ventricular contraction is termed as, ventricle संकुचन के दौरान प्रत्येक वेंट्रिकल द्वारा पंप किए गए रक्त की मात्रा को किस नाम से जाना जाता है, तो ये दोस्तों किस नाम से जाना जाता, इसी को किस नाम से बोलते हैं, स्ट्रोक वॉल्यूम के नाम से जाना जाता है, पहला वाला हो जाएगा। अगला, which one of the Which one is the real Parkland formula to estimate the fluid requirement in first 24 hours in serious burnt patient? तो ये इसका पहला वाला आंसर हो जाएगा 4 M L into total burnt surface area in percentage into body weight in kilogram, यानी 4 मिलीलीटर इंटू कुल जला हुआ क्षेत्र परसेंट इंटू मरीज का वजन किलोग्राम में, इसी को क्या कहा जाता है, यानी ये लक्षण किसका सीरियस बर्न पेशेंट का होता है। अगला, all are the impact of population explosion except, ये क्वेश्चन पिछले एग्जाम में भी अभी जो हुआ है आ, उसमें भी पूछा गया था, पीछे 2018 शायद पूछा गया था कि सभी जनसंख्या विस्फोट का प्रभाव है लेकिन एक नहीं है। तो इस टाइप का ये पीसीएस इसीलिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करना चाहिए, क्वेश्चन रिपीट करता है, सेम क्वेश्चन वहाँ भी पूछा गया था, तो ये रिलीजन इसका प्रभाव नहीं है। Which one is the most important drug in the management of anaphylactic shock? Anaphylactic shock में कौन सी आ, आ, दवा सबसे ज़्यादा प्रयोग में लाई जाती है, ये आपको बताना है। तो ये आपका कौन सी दवा है, तो इसका आंसर आप लोग बताइएगा, ये हाँ आंसर हमको अभी नहीं मिल पाया है। अगला, large scale water purification of water comprises all steps except, यानी जो लार्ज स्केल पैमाने पर किसका प्रयोग किया जाता है जल को स्वच्छ रखने की विधि, तो वाटर स्टोरेज भी है, डिसइंफेक्शन भी है, फिल्ट्रेशन, लेकिन स्क्रीनिंग का इससे कोई संबंध नहीं है। Which statement is not correct about International Council of Nurses, अगर ये क्वेश्चन नहीं भी आता था कॉमन सेंस लगा के यूज कर सकते। It works to ensure quality nursing care for all, हाँ क्वालिटी नर्सिंग केयर की ये बात करेगा अगर संस्था है, इंटरनेशनल काउंसिल ऑफ नर्सेज है। It help in advancement of nursing knowledge, यानी नर्सिंग ज्ञान की प्रगति में सहायता है करती। It ensures to provide competent and satisfy nursing force, ये भी सही। Its contribution is ensuring sound health policy in world is minimal, यानी विश्व में जो आ, ठोस स्वास्थ्य नीति बनाने में इसका कोई योगदान नहीं है, गलत है, क्योंकि इसका योगदान कुछ ना कुछ जरूर होगा। आप कॉमन सेंस लगा के इसको कर सकते थे। The term use to denote when a women is having more than one husband at one time, अगर एक समय कोई महिला औरत एक से अधिक पति रखती है तो उसको बोलते हैं पॉलीएंड्री। लेकिन जब पुरुष एक समय एक से अधिक पत्नियां रखता है तो पॉलीगैमी कहलाता। लेकिन जब उल्टा करे पत्नी एक साथ कई पतियों के साथ संबंध रखे तो ये प्रथा ये क्या कहलाती, पॉलीएंड्री के नाम से जाना जाता है। Fracture of the humerus of mid shaft is likely to cause injury to which of the following nerves, तो इसको क्या कहा जाता है, तो इसमें पूछ रहा है कि ह्यूमरस के मिड शाफ्ट के टूटने पर निम्नलिखित में से किस तंत्रिका किस तंत्रिका को चोट लगने की संभावना होती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका आ, इसका आंसर हो जाएगा सर, आ, इसका आंसर हो जाएगा अल्नर नर्व, अल्नर नर्व इसका आंसर हो जाएगा। अगला, in a computer the convenient place to store contact information for quick retrieved it, तो इसी को क्या कहा जाता है? एड्रेस, एड्रेस बॉक्स के नाम से जाना जाता है, एड्रेस, एड्रेस बॉक्स के नाम से जाना जाता, पहला वाला हो जाएगा। Which one of the following is not a principal organ of World Health Organization, निम्नलिखित में से कौन विश्व स्वास्थ्य संगठन के एक प्रमुख लक्षण नहीं है? तो विश्व स्वास्थ्य संगठन World Health Organization W H O की बात हो रही है और डब्ल्यू एच ओ की स्थापना सात अप्रैल, दो क्वेश्चन डब्ल्यू एच ओ से पूछे गए, सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हुई थी, इसीलिए हर साल सात अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य, आ, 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 विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसकी जो प्रिंसिपल बॉडी है उसमें वर्ल्ड हेल्थ असेंबली भी है, एग्जीक्यूटिव बॉडी भी है, द सेक्रेटरिएट सचिवालय भी, लेकिन गवर्निंग काउंसिल इसकी प्रमुख प्रिंसिपल बॉडी नहीं है। अगला, DMPA is injectable contraceptive which is given after interval of every, ये प्रत्येक कितने माह पर दिया जाता है? प्रत्येक तीन माह पर दिया जाता है, तो ये तीन माह पर दिया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। अगला, deleted message are stored in, अगर आप मैसेज को डिलीट कर दिए तो कहाँ है? ट्रैश में जाके ये आपका स्टोर होता रहता है। Any relatively permanent change in behaviour brought about by experience और प्रैक्टिस इज कॉल्ड, अगर परमानेंटली कोई परिवर्तन हो आपको सीखते हो अस्थायी परिवर्तन लर्निंग अधिगम कहलाता है। अगला, spinal anaesthesia is given usually which level of spinal cord, तो ये किस में होता है? तो ये एल थ्री से एल फोर के बीच होता है, इसका बी हो जाएगा। R H factor incompatibility can produce R H factor के बेमेल होने से क्या हो सकता है? तो आर एच ये आपका ब्लड की वजह से होता है, ब्लड वाला एक ही ऑप्शन है, एर्थ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस, एर्थ्रोब्लास्टोसिस फिटालिस इसका हो जाएगा। All the statement in relation to halitosis is correct except, यानी हैलोटोसिस के संदर्भ में एक सही है, बाकी सब गलत हैं। तो इसमें आपको बताना है कि कौन bad breath, odour producing bacteria, carbon compound producing bacteria, sulphur compound producing bacteria. मुंह से दुर्गंध के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? बैड ब्रीथ यानी ओडर प्रोड्यूसिंग बैक्टीरिया, तो दूसरा कार्बन यौगिक पैदा करने वाले आ, आ, इसमें जीव, उसके बाद सल्फर कंपाउंड प्रोड्यूसिंग बैक्टीरिया। इसको आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइएगा इसका आंसर क्या होगा। अगला, what is the first thing to do in case of a bleeding wound of leg due to accident. Accident होता है तो आपका यदि दुर्घटनाग्रस्त व्यक्ति के पैर के घाव से लगातार खून बह रहा तो सर्वप्रथम क्या करना चाहिए? जिस जगह से खून बह रहा है उस पर साफ या विसंक्रमित पट्टी से सीधा दबाव बनाते हुए पट्टी बांधनी चाहिए, तभी खून बहना रुकेगा। इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, which disease is related to personal hygiene. निम्नलिखित में से कौन व्यक्तिगत स्वच्छता से संबंधित है? तो इसका आंसर डी हो जाएगा, हुकवर्म बीमारी। अगला, if fertilized ovum is implanted and developed outside the normal uterine cavity it is known as, तो इसको क्या कहा जाता है? इसको बोलते हैं एक्टोपिक। इसको क्या बोलते हैं? एक्टोपिक प्रेगनेंसी इसको कहा जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर बी हो जाएगा। अगला, कौन सा मच्छर ताज़ा पानी के कृत्रिम संग्रह में प्रजनन करता है? तो ये आंसर कहलाएगा आपका एडीज वाला, इसका आंसर सी हो जाएगा। विश्व स्वास्थ्य समस्या में प्रकाश चिकित्सा लाभदायक हो सकती है, तो इसका answer in which health problem phototherapy may be useful, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका नियोनेटल, इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर नियोनेटल जॉन्डिस हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Bile is formed by which organ of the body, पित्त का निर्माण शरीर के किस अंग द्वारा किया जाता है? तो लीवर यकृत से होता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। अगला है कॉग्निटिव लर्निंग। कॉग्निटिव लर्निंग में आप जानते हो चीज़ों को, तो इसमें आपका ए का दो हो जाएगा। उसके बाद साइकोमोटर लर्निंग में आप सीखते हो, स्किल आ जाती है। फिर अफेक्टिव लर्निंग में एटीट्यूड, तो ए का दो और बी का तीन और उसके बाद डी का पहला यानी बी वाला इसका सही आंसर हो जाएगा। Low birth weight body is defined as birth weight, तो ये आपका कितना 2500 ग्राम से कम हो जाता तो वही कहलाता है। जन्म के समय कम वजन के शिशु के नाम से जाना जाता। अगला, ऑक्सीजन की वह मात्रा जो पानी में उपलब्ध कार्बनिक पदार्थों का सूक्ष्म जीवाणुओं द्वारा अपघटन के लिए आवश्यक होती है उसे क्या कहा जाता है? दो होते हैं, एक सीओडी होता है, एक आपका बीओडी होता है। तो ऑर्गेनिक का पूछे तो बीओडी हो जाएगा और केमिकल का पूछे तो आपका इसमें रासायनिक वाला तो आपका सीओडी हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Biological oxygen, oxygen demand of water. अगला पूछ रहा कि मैकवेंस साइन किस बीमारी की, आ, किस बीमारी में पाया जाता है, किस बीमारी में पाया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर पहला मैकवेंस साइन किस बीमारी में पाया जाता है, तो इसका आंसर एग्जैक्ट पता नहीं लग पाया है, तो आप लोग इसको बताइएगा। What is the recommended flow rate of oxygen by nasal, तो ये चार से छः होता है, तो इसका आंसर चार से छः लीटर प्रति मिनट हो जाएगा। Which one of the following is not a water borne disease, water borne disease कौन? मीजल से, वायरस से होती, वेक्टर जनित है, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। अगला, the postpartum period extend for how the many weeks after delivery, तो इसका छः सप्ताह होता है यानी बयालीस दिन, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। यूनिसेफ का मुख्यालय जिनेवा नहीं, ध्यान रखिएगा, यूनिसेफ का मुख्यालय न्यूयॉर्क है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन का ज़्यादातर उपयोग कहाँ होता है? कूलेंट के रूप में होता है। अच्छे अवलेखन तथा प्रतिवेदन के लक्षण क्या हैं? एक्यूरेसी होनी चाहिए, कंसाइसनेस होनी चाहिए, थोरोनेस होनी चाहिए, उपरोक्त सभी, इसका आंसर डी हो जाएगा। अगला, which one of the one is the main cause of postpartum haemorrhage, प्रसवोत्तर रक्तस्राव का मुख्य कारण कौन सा है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा?
ये तो इसका आंसर पहला ऑप्शन है एटोनिक यूटेरस, दूसरा ट्रामा चोट के कारण, तीसरा ब्लड कोagulopathy, अगला रिटेन्ड प्लासेंटा। तो इसका आंसर ये हो जाएगा रक्त के जमने में विकार की वजह से। अगला है which one of which among the following is not used as chemical antiseptic and disinfectant का प्रयोग किसमें, इसमें कौन सा प्रयोग नहीं किया जाता? तो ये बेंजीन हेक्सा क्लोराइड BHC का प्रयोग नहीं होता, बाकी सबका होता। फॉर्मेल्डिहाइड भी कीट कीटाणुनाशक के रूप में होता, फिनाल तो आप इस्तेमाल करते ही हो, फॉर्मेल्डिहाइड, फिनाल, हाइड्रोजन परऑक्साइड। इस ये क्वेश्चन किसी पिछले एग्जाम में भी पूछा जा चुका है, सेम क्वेश्चन पूछा गया है। माँ के स्तन से बाद में निकलने वाला दूध में ज़्यादातर fats along with vitamin A व ई पाया जाता है, यही पहला वाला इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला what is the first thing to be examined in an unconscious patient due to accident. तो अगर कोई उसका ये चेक किया जाता कि इसकी सांस चल रही कि नहीं, सबसे पहले कोई व्यक्ति बेहोश है तो। निम्नलिखित में से कौन सी जगह बाल अपराधियों से संबंधित नहीं है? तो शेल्टर हाउ होम में ये बाल अपराधी नहीं रखे जाते हैं, बाकी इसमें सारे हैं। अगला फिर आपका लाल बैग और उसके बाद आपका इसमें आ, येलो बैग, ब्लू और उसके बाद आपका आ, ब्लैक बैग है। तो इसमें बताना है क्या है, तो ये आपका क्वेश्चन नॉर्मल ही है, इसको आप लोग कर लिए होंगे, तो इसको आप लोग बताइए कि क्या आंसर होगा। Which one is preferred position for breast feeding a baby baby with cleft palate, यानी एक कटे हुए तालू के बच्चे को स्तनपान कराने के लिए कौन सी स्थिति ज़्यादा अच्छी होती? तो ये अपराइट वाली पहला वाला इसका सही हो जाएगा, अपराइट सीधी स्थिति ज़्यादा प्रभावी होती है। अगला यूलिगूरिया मीन्स क्या होता है? तो यूलिगेरिया का मतलब होता है urine out output less than hundred M L, नहीं ये आपका कितना हो जाएगा, यूरिन आउटपुट लेस देन सौ M L in two hours, urine output less than चार सौ M L in twenty four hours. तो इसका आंसर ओलिगोरिया, यूरिन ओलिगूरिया का मतलब ही होता है कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, चौबीस घंटे में चार सौ एम एल मिलीमीटर से कम मूत्र होना ये आपका कहलाता है। मल से प्रदूषित जल का सबसे महत्वपूर्ण सूचक कौन होता है? The most important indicator of faecal pollution of water E coli. इसका आंसर क्या हो जाएगा? ई कोलाई हो जाएगा। अगला first line treatment of mania is, उन्माद रोग में प्रथम पंक्ति का उपचार क्या कहलाता है? तो इसमें किसका प्रयोग किया जाता है? लिथियम का प्रयोग किया जाता। जिस तरह का पेल्विस सबसे ज़्यादा पाया जाता है तथा प्रसव के लिए आदर्श होता है, तो ये गायनाइड हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा? गायनेकॉइड हो जाएगा। इसका आंसर डी हो जाएगा।
अगला, स्वास्थ्य निगरानी के क्षेत्र में ई एच आर क्या दर्शाता है? Electronic health card, health record को दर्शाया जाता है, यानी ये बी वाला इलेक्ट्रॉनिक हेल्थ रिकॉर्ड हो जाएगा। अगला, give the correct order of five stage of dying person, तो आपका ये क्या कहलाता है? डी ए बी, और उसके बाद आपका ये क्या कहलाता है? D A B D A, यानी डबडा। डबडा इसको याद रखिएगा। तो denial, anger, bargaining, depression, acceptance, इसका आंसर डी हो जाएगा सबसे लास्ट वाला। अगला, the recommended maximum noise level in India कितना है? भारत में जो संस्तुत अधिकतम शोर पचासी डेसिबल है। अगला, इन पहली बार गर्भवती हुई महिला में प्रसव का प्रथम चरण लगभग कितने अवधि का होता है, ये आपको बताना है। तो ये कितने अवधि का होता है? ये बारह घंटे का होता है, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। अगला, टूटी हुई हड्डी को जुड़ने के लिए सबसे महत्वपूर्ण कदम क्या है? आप इमोबिलाइजेशन करें, यानी चलना फिरना रोक दें, नहीं और वो फ्रैक्चर हो जाएगी। अगला, गैस्ट्राइटिस पैदा करने वाला मुख्य जीवाणु कौन सा है? कॉमनेस्ट बैक्टीरिया काजिंग गैस्ट्राइटिस इसमें पूछ रहा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर यानी ये बी वाला हो जाएगा, हेलीबैक्टर, हेलीबैक्टर फ्लोराइड इसका आंसर हो जाएगा। अगला, एक स्वास्थ्य समान व्यक्ति को कम से कम कितने घंटे दिन में सोना चाहिए? तो इसका आंसर सात घंटे हो जाएगा। तो ये आपके 119 का ड्राफ्टेड संक्रमण को रोकने में कौन सा व्यक्तिगत सुरक्षात्मक उपकरण सबसे ज़्यादा है? तो उसमें मास्क, इसका मास्क हो जाएगा। उसके बाद अगला क्वेश्चन पूछ रहा, प्रबंधन में निम्न सभी कार्य किए जाते सिवाय डिक्टेटिंग के, डिक्टेटिंग इसमें नहीं होता। तो ये आज का वीडियो रहा। अगला पार्ट 121 से 170 तक 50 क्वेश्चन अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। धन्यवाद।